Hello there, rise and shine. It's time to wake up now. Good morning, and this is Monday, and we are again uh, here with an editorial. This is the Hindu editorial that goes by the title. ये हिंदू EDITORIAL है that goes by the title, जिसका शीर्षक है रिमूविंग फियर, भय को हटाना, ऑन लिटरेरी फ्रीडम। और ये जो EDITORIAL है लिटरेरी फ्रीडम पे है, ये साहित्यिक आज़ादी पर है, साहित्य रचना की आज़ादी पर है। So the private members bill aimed, ये जो प्राइवेट मेंबर्स बिल है, प्राइवेट मेंबर्स बिल क्या होता है, किसी पार्लियामेंट्री सिस्टम में, किसी संसदीय लोकतंत्र वाले सिस्टम में क्या होता है कि सरकार की जिम्मेदारी है मूलतः कि वह कानून लेकर आए संसद में और उसको पास कराए और कानून बनाए। लेकिन संसद के अंदर कोई कानून बनाने के लिए कोई दूसरा भी संसद सदस्य जो एग्जीक्यूटिव का पार्ट नहीं है, सरकार का पार्ट नहीं है, वो भी कानून ला सकता है। तो जो सरकार का पार्ट नहीं है और संसद सदस्य है वो कोई कानून बनाने के लिए प्रस्ताव रखता है तो उस बिल को प्राइवेट मेंबर्स बिल बोलते हैं। और ब्रिटेन की संसद में तो प्राइवेट मेंबर्स बिल बहुत सारे हैं जिनको कानून बना दिया जाता है, पर इंडिया में अभी प्राइवेट मेंबर्स बिल बनते नहीं हैं लॉ नॉर्मली, भले वो रखने रखते हैं और कानून बनाने की कोशिश करते हैं। So the private members bill aimed, ये जो प्राइवेट मेंबर्स बिल है एम्ड, ये इसका उद्देश्य है एट प्रोटेक्टिंग, रक्षा करने का, लिटरेरी फ्रीडम, साहित्य धर्मिता संबंधी आज़ादी को, साहित्य रचना संबंधी आज़ादी को प्रोटेक्ट करने का लक्ष्य है इस प्राइवेट मेंबर्स बिल का। तो इसका एम है प्रोटेक्टिंग, प्रोटेक्ट करना लिटरेरी फ्रीडम को, साहित्यिक आज़ादी को फ्रॉम थ्रेट्स, खतरों से, एंड इज़ वेलकम. और ये जो इस, ये जो प्राइवेट मेंबर्स बिल है जिस, जिस जो लक्ष्य करता है, एम्ड है एट प्रोटेक्टिंग, रक्षा करने का लिटरेरी फ्रीडम को फ्रॉम थ्रेट्स, खतरों से, इज़ वेलकम, ये बहुत स्वागत योग्य है private members bill. Literary freedom is taken for granted in democracies. Literary freedom को जो साहित्य धर्मिता संबंधी, साहित्य संबंधी जो आज़ादी है, इज टेकन फॉर ग्रांटेड, उसको बहुत टेकन फॉर ग्रांटेड का मतलब है कोई चीज़ की आपको आदत हो गई इतनी, इतना कॉमन हो गया आपके लिए उसका इस्तेमाल कि आप उसका वैल्यूज नहीं समझते हैं, उसका रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। तो लिटरेरी फ्रीडम को जो है इज टेकन फॉर ग्रांटेड, बड़ा आम समझा जाता है इन डेमोक्रेसीज, लोकतंत्रों में। बट फोर्सेस, लेकिन ऐसी शक्तियाँ दैट थ्रेटन, जो खतरा पैदा करती हैं और अंडरमाइन या कमज़ोर बनाती हैं एस लिटरेरी फ्रीडम को, इट इसको आर ऑलवेज एट वर्क, वो हमेशा काम कर रही होती हैं, ऐसे हमेशा कुछ ना कुछ तत्व होते हैं। Each age has to fight, हर काल को लड़ना पड़ता है, फाइट करना पड़ता है, द बैटल, लड़ाई अफ्रेश, फिर से ताज़े से एक नई लड़ाई लड़नी पड़ती है हर एज को। इन रिसेंट टाइम्स, हालिया वक्तों में, हालिया समय में, सेवरल अटेम्प्ट्स, कई प्रयास टू गेट बुक्स विड्रॉन, कई attempts to get books withdrawn, किताबों को विड्रॉ कराने का, वापस लिए जाने का, पल्प्ड, उसको लुगदी बना दिए जाने का, डिस्ट्रॉय कर देने का, और सैनिटाइज्ड ऑफ ऑफेंडिंग कंटेंट, और उसको साफ करने का, सैनिटाइज मतलब साफ करना, साफ करने का ऑफेंडिंग कंटेंट, उसके अंदर जो ऑफेंडिंग, ऑफेंड करने वाला, जो लोगों को अपमानित करने वाला जो कंटेंट है उसको सैनिटाइज करने की, have achieved full और partial success. In recent times, हालिया समय में, सेवरल अटेम्प्ट्स, कई प्रयास, टू गेट बुक्स विड्रॉन, किताबों को विड्रॉ कराने के लिए, पल्प लुगदी बना दिए जाने के लिए और सैनिटाइज साफ करने के लिए ऑफ ऑफेंडिंग कंटेंट, अपमानजनक कंटेंट से, उसमें जो सामग्री है उससे, इसके कई प्रयास हैव अचीव्ड, उन प्रयासों ने अचीव किया है, प्राप्त किया है फुल और पोटेंशियल सक्सेस, पूरा या आंशिक सफलता इन इंडिया, भारत में। वेंडी डोनिजर, कैपिटल लेटर से लिखा है, ये नाम है, प्रॉपर नेम है, प्रॉपर नाउन है। वेंडी डोनिजर्स, वेंडी डोनिजर नामक लेखक की एक रचना किताब the Hindus an alternative history, Hindus एक वैकल्पिक इतिहास, वॉज विड्रॉन, इसको वापस ले लिया गया फ्रॉम सर्कुलेशन, सर्कुलेशन से, सर्कुलेशन मतलब बिक्री से, बाजार से। एंड ए के रामानुजन एसे, और ए के रामानुजन का निबंध 300 रामायणास, 300 Ramayanas was dropped from a Delhi University syllabus, उसको ड्रॉप कर दिया गया, हटा दिया गया दिल्ली यूनिवर्सिटी के सिलेबस से, पाठ्यक्रम से। तमिल राइटर पेरुमल मुरुगन्स माधोरुबगन, तमिल एक लेखक हैं पेरुमल मुरुगन्स, उनका माधोरुबगन नामक एक वन पार्ट वुमेन, जिसका मतलब है एक हिस्सा महिला, इस मधुर बगन नामक किताब को वॉज विड्रॉन, वापस ले लिया गया बाय the author, लेखक द्वारा, अंडर मॉब प्रेशर, भीड़ के दबाव से, बट रिसरेक्टेड, लेकिन इसको रिसरेक्ट कर दिया गया, इस किताब को पुनर्जीवित कर दिया गया by a Madras high court verdict, Madras high court के आदेश द्वारा। मद्रास हाई कोर्ट ने आदेश दिया था कि नहीं ये किताब बिकेगी, तो वो रिसरेक्ट कर दिया गया, वो पुनर्जीवित हो गई वो किताब। Public order, national unity and social और religious harmony are the principles. Public order सार्वजनिक कानून व्यवस्था, नेशनल यूनिटी राष्ट्रीय एकता, एंड सोशल और रिलीजियस हार्मनी सामाजिक और धार्मिक समरसता भाईचारा, आर द प्रिंसिपल्स वो सिद्धांत हैं कॉमनली इन्वोक्ड, जो आमतौर पर इनको इन्वोक किया जाता है, इनका नाम लिया जाता है, इनका प्रयोग होता है against the practice of literary freedom, किसके खिलाफ, तो जो प्रैक्टिस है, जो रीति है लिटरेरी फ्रीडम का, साहित्यिक आज़ादी का, साहित्य धर्मिता की आज़ादी के अभ्यास या रीति के खिलाफ इनको अक्सर कॉमनली इन्वोक किया जाता है, इन्हीं चीज़ों को, पब्लिक ऑर्डर को, नेशनल यूनिटी और सोशल रिलीजियस हार्मनी को। थ्रेट्स टू फ्री एक्सप्रेशन, खतरे फ्री एक्सप्रेशन, स्वतंत्र अभिव्यक्ति के प्रति के लिए जो खतरे हैं, स्पेशली आर्टिस्टिक फ्रीडम, खास तौर से जो कला संबंधी आज़ादी है उसके प्रति जो थ्रेट्स हैं, खतरे हैं, इन our times, हमारे वक्त में, मेनली कम, मुख्य रूप से आते हैं फ्रॉम those, उन लोगों से, उन लोगों की तरफ से, क्लेमिंग, जो दावा करते हैं टू स्पाउस, कि वो समर्थक हैं, स्पाउस करते हैं द इंटरेस्ट, हित ऑफ अ पर्टिकुलर रिलीजन और सोशल ग्रुप, किसी खास रिलीजन, धर्म या किसी खास सोशल ग्रुप, सामाजिक समूह के वो इंटरेस्ट को स्पाउस करते हैं, समर्थन करते हैं। ऐसे लोगों से हमारे समय में खासतौर से आज़ादी के खिलाफ ये खतरे आते हैं।
It is in this context ये है इसी संदर्भ में दैट शशि थरूर कि Shashi Tharoor Congress MP and writer जो कांग्रेस के एमपी और लेखक हैं हैज़ इंट्रोड्यूस्ड वो लेकर आए हैं अ प्राइवेट मेंबर्स बिल एक private members bill in the Lok Sabha Lok Sabha में सीकिंग चाहते हुए टू प्रोटेक्ट रक्षा करने का फ्रीडम ऑफ लिटरेचर साहित्य की आज़ादी को। इट्स ऑब्जेक्टिव इसका जो लक्ष्य है दैट की ऑथर्स मस्ट बी गारंटीड देखिए जब डबल इन्वर्टेड कॉमा होता है ना तो कोट किया जाता है मतलब उन्होंने जब प्राइवेट मेंबर्स बिल ले आया होगा तो उसमें जो ऑब्जेक्टिव या लक्ष्य लिखा गया होगा उसको हूबहू यहाँ कोट किया गया है वर्ड फॉर वर्ड तो इसलिए इसको कोटेशन जब होता है ना तो कोटेशन मार्क में लिखते हैं। तो इट्स ऑब्जेक्टिव इसका लक्ष्य दैट की ऑथर्स मस्ट बी गारंटीड कि लेखकों को अवश्य ये गारंटी दी जानी चाहिए द फ्रीडम आज़ादी टू एक्सप्रेस व्यक्त करने का, अभिव्यक्त करने का देयर वर्क अपनी कृति को। तो authors must be guaranteed authors को अवश्य दी जानी चाहिए आज़ादी the freedom to express their work अपने कृति को एक्सप्रेस अभिव्यक्त करने के लिए विदाउट फियर बिना भय के of punitive action by the state और by the sections of society उनको एक्सप्रेस करने का अपने वर्क को आज़ादी दी जानी चाहिए ऑथर्स को without fear of punitive action बिना भय के ऑफ प्यूनिटिव एक्शन की कोई दंडात्मक कार्रवाई होगी बाय द स्टेट सरकार द्वारा, राज्य द्वारा और बाय सेक्शंस ऑफ सोसाइटी या समाज के किसी तबके द्वारा। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव है ये commends itself to any society commend itself to something या समबडी इसका मतलब होता है कमेंड इटसेल्फ टू समबडी का मतलब होता है कि किसी के द्वारा उसको अप्रूव किया जाना, उसको अच्छा लगना। तो ये जो इसका लक्ष्य है इट्स ऑब्जेक्टिव की ऑथर्स मस्ट बी गारंटीड कि लेखकों को अवश्य गारंटी दी जानी चाहिए, दी जानी चाहिए द फ्रीडम आज़ादी टू एक्सप्रेस their work अपनी कृति को व्यक्त करने के लिए without fear of punitive action बिना इस भय के कि प्यूनिटिव एक्शन होगा, कोई दंडात्मक कार्रवाई होगी बाय द स्टेट स्टेट द्वारा और बाय सेक्शंस ऑफ सोसाइटी या समाज के तबकों द्वारा। ये जो लक्ष्य है commends itself to any society ये किसी भी समाज द्वारा उसको अप्रूव किया जाता है, उसको मानता है कोई भी समाज। दैट कोई भी समाज दैट अपहोल्ड्स जो अपहोल्ड करता है लिबरल वैल्यूज़ लिबरल या उदारवादी मूल्यों को। उदारवादी मूल्य क्या होते हैं? तो कोई भी ऐसा समाज जो समर्थक है लिबरल वैल्यूज़ का, उदारवादी मूल्यों का, उदारवादी मूल्यों में होता है कि लोग इंडिविजुअल फ्रीडम देना, लोगों को आज़ादी देना, उनको पॉलिटिकल इकोनॉमिक सोशल आज़ादी देना, उनको चॉइस विकल्प चुनने की आज़ादी देना, ये लिबरल वैल्यूज़ हैं। तो कहता है कि ये जो ऑब्जेक्टिव है कि ऑथर्स को गारंटी दी जानी चाहिए, उनको दी जानी चाहिए कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा, कि वो अपनी कृति को, अपनी वर्क को वो एक्सप्रेस कर पाएँ, अभिव्यक्त कर पाएँ बिना डर के without fear of punitive action किसी भी तरह के दंडात्मक एक्शन के बिना भय के बाय द स्टेट सरकार द्वारा और बाई सेक्शन ऑफ सोसाइटी या समाज के तबकों द्वारा। ये जो ऑब्जेक्टिव है commends itself to any society ये किसी भी आ, समाज द्वारा अनुमोदित होता है ये ऑब्जेक्टिव ये लक्ष्य। कोई भी समाज दैट अपहोल्ड्स लिबरल वैल्यूज कोई भी ऐसा समाज जो समर्थन करता है अपहोल्ड करता है लिबरल वैल्यूज़ को, उदारवादी मूल्यों को। It seeks ये जो बिल है it seeks चाहता है दी ओमिशन कि ओमिट कर दिया जाए, हटा दिया जाए और three IPC sections. It seeks the omission of three IPC sections. ये चाहता है कि हटाया जाना तीन इंडियन पीनल कोड जो भारतीय दंड संहिता है उसके तीन धाराओं को हटाने का, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है 295 ए, धारा दो सौ पचानवे A. In effect non denominational blasphemy law, वास्तव में जो कि इन इफेक्ट प्रभाव, प्रभावकारी रूप से प्रभाव में जो कि एक नॉन डिनोमिनेशनल ब्लास्फेमी लॉ है। नॉन डिनोमिनेशनल का मतलब होता है जो किसी एक डिनोमिनेशन, किसी एक जाति पंथ से संबंधित नहीं है, बल्कि सभी धर्मों सभी जातियों से संबंधित है, जो कि इन इफेक्ट प्रभावकारी रूप से एक नॉन डिनोमिनेशनल ब्लास्फेमी लॉ है। जिस मतलब एक ऐसा ब्लास्फेमी लॉ, ब्लास्फेमी क्या होता है कि धर्म या भगवान के खिलाफ अनादरपूर्ण बात कहना, है ना, या कोई बात ऐसी जिससे उसका अपमान हो, तो ये एक ब्लास्फेमी लॉ है, है ना। धर्म के, के खिलाफ कुछ अपमानजनक बोलने वाले का या इस तरह से संबंधित कानून है जो नॉन डिनोमिनेशनल नेचर का है, मतलब ये किसी एक जाति या धर्म से संबंधित नहीं है, ये जनरल है, किसी भी धर्म जाति के लिए है। तो इस लाइन को फिर से पढ़ते हैं कि it seeks, ये जो बिल है चाहता है the omission of three IPC sections, ये ओमिशन चाहता है हटाया जाना तीन आईपीसी की धाराओं को, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है 295 ए, दो सौ पचानवे क। इन इफेक्ट जो प्रभावकारी रूप से एक नॉन डिनोमिनेशनल, किसी खास जाति विशेष से संबंधित नहीं, एक ब्लास्फेमी लॉ है, अब धर्म के खिलाफ अपमानजनक बातों को ट्रीट करने वाला एक कानून है। एज it targets deliberate और मैलिशियस एक्ट्स, क्योंकि ये टारगेट करता है डेलिबरेट, जानबूझ के किया गया और मैलिशियस, गलत इंटेंशन से, गलत इरादे से किया गया एक्ट्स को, काम को, कृत्य को टारगेट करता है। तो कोई भी ऐसा डेलिबरेट या malicious acts to outrage religious feelings, जो धार्मिक भावनाओं को आउटरेज करने, ठेस पहुंचाने के लिए है, उनको ये टारगेट करता है। तो उसको ये चाहते हैं कि हटाया जाना, मतलब चाहते हैं कि तीन आईपीसी सेक्शंस हट जाएं जिसमें ये भी शामिल है दो सौ पचानवे क, जो कि नॉन डिनोमिनेशनल ब्लास्फेमी लॉ है, और ये टारगेट करता है डेलिबरेट और मैलिशियस एक्ट्स को। कोई भी ऐसा जानबूझ के किया गया है मैलिशियस, गलत विचार से किया गया एक्ट, कृत्य, टू आउटरेज रिलीजियस फीलिंग्स, लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए, आउटरेज करने के लिए। Section 295 A is a grossly misused section. ये जो धारा दो सौ पचानवे का है एक पूरी तरह से ग्रॉसली मिसयूज्ड, दुरुपयोग किया गया धारा है, दुरुपयोग किया जाने वाला धारा है। ऑफ्टन इन्वोक्ड, अक्सर जिसका नाम लिया जाता है, यूज़ किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, इन ट्रिवियल वेज, बड़े तुच्छ तरीकों से, खराब तरीकों से, टू हाउंड इंडिविजुअल्स, परेशान करने के लिए, सताने के लिए इंडिविजुअल्स, व्यक्तियों को, हैरास राइटर्स, सताने के लिए लेखकों को, एंड कर्टेल, और काटने के लिए फ्री एक्सप्रेशन, जो स्वतंत्र अभिव्यक्ति है उसको कर्टेल या कम करने के लिए इसका अक्सर इस्तेमाल किया जाता है, मिसयूज़ किया जाता है। It deserves to be scrapped, इसका ये हकदार बनता है टू बी स्क्रैप्ड, हटा दिए जाने के, ख़त्म कर दिए जाने के, स्क्रैप कर दिए जाने के।
Sections that relate to the sale of obscene books, ऐसी सेक्शंस या धाराएँ that relate जिनका संबंध है to the sale of obscene books, गंद अश्लील किताबों के सेल बिक्री से, एंड अटरिंग वर्ड्स और ऐसे शब्दों के बोलने से, अटर करने से, that hurt religious feelings जो धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं। धाराएँ सेक्शंस that relate जिनका संबंध है to the sale of obscene books अश्लील किताबों के बिक्री से, एंड अटरिंग और जिनका संबंध है बोलने से, वर्ड्स ऐसे शब्दों का, that hurt religious feelings जो धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, ऐसी धाराएँ are also sought to be omitted, they are also sought वो भी चाही गई हैं टू बी ओमिटेड हटा दिए जाने के बारे में, ओमिट कर दिए जाने के लिए। हाउएवर हालांकि, it is unclear ये अस्पष्ट है, अभी स्पष्ट नहीं है, वाई सेक्शन 153 ए कि क्यों धारा एक सौ तिरपन ए, एक सौ तिरपन क, विच पनिशेस those जो दंडित करता है उन लोगों को, who promote enmity जो एनमिटी या दुश्मनी को बढ़ावा देते हैं, बिटवीन ग्रुप्स समूहों के बीच, ऑन ग्राउंड्स ऑफ रिलीजन धर्म के आधार पर, रेस और लैंग्वेज या नस्ल या भाषा के आधार पर, एंड सेक्शन 153 बी और धारा एक सौ तिरपन ख विच डिक्रिमिनलाइज विच क्रिमिनलाइजेस जो आपराधिक बनाता है, वर्ड्स एंड इम्पुटेशंस ऐसे शब्दों को या ऐसे आक्षेपों को, प्रीजुडिशियल जो हार्मफुल है, प्रीजुडिशियल है, हानिकारक है, टू नेशनल इंटीग्रेशन राष्ट्रीय एकता के लिए, do not draw है ना कि क्यों ये जो है, तो फिर से इस लाइन को एक बार पढ़ते हैं कि however it is unclear हालांकि ये अनक्लियर है, अस्पष्ट है, वाई क्यों सेक्शन 153 ए कि जो धारा एक सौ तिरपन क है जो कि पनिश करता है, पनिशेस तो ऐसे लोगों को who promote enmity जो दुश्मनी को बढ़ावा देते हैं, बिटवीन ग्रुप्स ऐसे समूहों के बीच, on grounds of religion race और लैंग्वेज जो धर्म, रेस, नस्ल या भाषा के आधार पर ग्रुप्स के बीच में एनमिटी या दुश्मनी प्रमोट करते हैं उनको दंडित करता है एक सौ तिरपन क, एंड सेक्शन 153 बी और धारा एक सौ तिरपन ख विच क्रिमिनलाइजेस जो आपराधिक बनाता है, वर्ड्स एंड इम्पुटेशंस ऐसे शब्दों को या आक्षेपों को, प्रीजुडिशियल जो हार्मफुल है to national integration, national integration के लिए, राष्ट्रीय एकता के लिए, क्यों ये do not draw Mister Tharoor's attention, इन्होंने क्यों मिस्टर थरूर के अटेंशन को, ध्यान को क्यों नहीं आकर्षित किया, मतलब इनके लिए भी डिमांड रखना चाहिए हटाए जाने का। In the process of proscribing a book, in the process of proscribing, proscribe का मतलब होता है बैन करना, तो in the process of banning a book, in in the in the process of proscribing a book, किसी किताब पर प्रतिबंध लगाए जाने की प्रक्रिया में, ही प्रपोजेस, वो प्रपोज करते हैं, वो प्रस्तावित करते हैं ट्विक, एक थोड़ा सा बदलाव चाहते हैं, in the form of a fifteen day prohibition, जो इस रूप में है कि पंद्रह दिन का प्रोहिबिशन या प्रतिबंध होना चाहिए। There after, उसके बाद, the onus should be on the state government, अब ये जिम्मेदारी स्टेट गवर्नमेंट या राज्य सरकार पे होना चाहिए, to approach the high court, कि वो हाई कोर्ट जाए, to seek a permanent ban, मांगने के लिए एक स्थायी बैन या स्थायी प्रतिबंध, यानी सरकार सिर्फ पंद्रह दिन तक ही लगाए, उसके बाद ये कोर्ट के अधिकार हो और कोर्ट के पास जाए राज्य सरकार और उससे परमानेंट बैन की मांग करे।
ये उनका प्रस्ताव था। It favours the scrapping of the provision in the Customs Act ये समर्थन करता है, ये जो बिल था, ये समर्थन करता है फेवर करता है स्क्रैपिंग हटा दिया जाना ऑफ़ द प्रोविज़न उन प्रावधानों का इन द कस्टम्स एक्ट जो हमारे कस्टम्स एक्ट कानून में है। कस्टम्स क्या होता है? तो एक टैक्स होता है ना, जब कोई सामान बिकता है तो उस पर कस्टम्स लगता है। तो it favours the scrapping of the provision ये फेवर करता है बैन मतलब ये आ, इस बात के पक्ष में है कि स्क्रैप कर दिया जाए स्क्रैपिंग ऑफ़ द प्रोविज़न उस प्रावधान के स्क्रैपिंग या ख़त्म कर दिए जाने के पक्ष में है। इन द कस्टम्स एक्ट जो कस्टम्स एक्ट में है टू बैन जो प्रोविज़न है जो प्रावधान है टू बैन बैन करने का प्रतिबंध लगाने का द इम्पोर्ट ऑफ़ बुक्स किताबों का खरीदा जाना इम्पोर्ट किया जाना आयात किया जाना तो वो जो प्रतिबंधित करता है ऐसे प्रावधान को खत्म किए जाने का पक्ष लेते हैं but makes a public order exception लेकिन वो बनाते हैं पब्लिक ऑर्डर को सार्वजनिक कानून व्यवस्था को एक अपवाद बनाते हैं। उनका मानना है कि ऐसी किताबें जो सार्वजनिक कानून व्यवस्था को बिगाड़ें उनके इम्पोर्ट को भले बैन किया जाए, लेकिन बाकी स्थितियों में ये जो प्रोविज़न है कस्टम्स एक्ट के अंदर किताबों को, के इम्पोर्ट को बैन करने का, उसको हटा दिया जाना चाहिए इसके समर्थन में है। इट वॉन्ट्स टू लिमिट ये जो इनका शशि थरूर जी का प्राइवेट मेंबर्स बिल है इट वांट्स ये चाहता है टू लिमिट द बार वो चाहता है कि लिमिट कर दिया जाए सीमित कर दिया जाए द बार जो एक बार है, जो एक प्रतिबंध है ऑन ऑब्सेनिटी अश्लीलता पे in the information technology act हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कानून में आईटी कानून में, उस पर जो ऑब्सेनिटी उसमें अश्लीलता पर जो बार है, जो प्रतिबंध है, उसको सीमित कर दिया जाए टू चाइल्ड पोर्नोग्राफी केवल चाइल्ड पोर्नोग्राफी पर। यानी ऐसा पोर्नोग्राफी कोई आप वीडियो देखते हैं जिसमें किसी बच्चे के साथ सेक्सुअल एक्ट दिखाया जाता है, उसके साथ गलत काम करते हुए, अश्लील काम करते हुए जो दिखाया जाता है, उन्हीं तक सीमित कर दिया जाना चाहिए। मतलब बैन सिर्फ़ उसी पे होना चाहिए और बाकी चीज़ों पे हटा दिया जाना चाहिए। तो ये जो बिल है वो वांट्स चाहता है टू लिमिट कि सीमित कर दिया जाए द बार प्रतिबंध ऑन ऑब्सेनिटी अश्लीलता पर। In the information technology act जो ऑब्सेनिटी या अश्लीलता इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में जो प्रतिबंध लगाया गया उसको सीमित कर दिया जाए टू चाइल्ड पोर्नोग्राफी ओनली केवल चाइल्ड पोर्नोग्राफी पे बैन रखा जाए, बाकी के लिए हटाया जाए। Private bills rarely become law जो प्राइवेट बिल्स हैं, यानी जो किसी प्राइवेट मेंबर द्वारा जो कानून बनाए जाने का प्रस्ताव रखा जाता है, जो प्राइवेट बिल्स होते हैं दे रेयरली बिकम लॉ वो बमुश्किल कभी लॉ या कानून बनते हैं बट दे आर यूजफुल वो बनते नहीं है normally but they are useful लेकिन वो यूज़फुल हैं यूज़फुल होते हैं, उपयोगी होते हैं इन हाईलाइटिंग हाईलाइट करने में, उजागर करने में गैप्स जो कमियाँ हैं in the body of law कानून के उस बुक में, जो हमारा कानून है, उस कानून में जो गैप्स हैं। बॉडी ऑफ़ लॉ का मतलब पूरा कानून, जो कानून व्यवस्था है, उसमें जो गैप्स हैं, उसको हाईलाइट करने के लिए यूज़फुल होता है। सीन इन दिस लाइट अगर इस आलोक में देखा जाए, इसको इस, इस रूप में देखा जाए, मिस्टर थरूर इनिशिएटिव तो मिस्टर थरूर का जो ये पहल इनिशिएटिव है इज़ मोस्ट वेलकम बहुत स्वागत योग्य है। एज ए स्टेप एक ऐसे कदम के रूप में टुवर्ड्स रिमूविंग और डाइल्यूटिंग पिनल प्रोविजंस एक ऐसे कदम के रूप में टुवर्ड्स रिमूविंग जो हटाने के लिए है या डाइल्यूट करने के लिए, कमज़ोर करने के लिए या कम करने के लिए पीनल प्रोविजंस ऐसे दंडात्मक प्रावधानों को दैट इनिबिट जो रोकते हैं लिटरेरी फ्रीडम जो बाधा पहुंचाते हैं लिटरेरी फ्रीडम को, साहित्यिक आज़ादी को। So this was the editorial of the Hindu today. Just keep happy. I wish a very bright day ahead. Thank you so much.